नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत कर रही हूँ। दोस्तों, हमारे यहाँ UGC NET paper one and paper two psychology की प्रिपरेशन कराई जा रही है। आप सभी को पता है कि यूनिट टू जो होता है वो रिसर्च का होता है और उसमें हम देख रहे थे टूल्स ऑफ DataCollection, यानी कि जब भी हम रिसर्च की जो प्रोसेस होती है उसमें जब भी हम डाटा कलेक्ट करने जाते हैं तो उसके लिए कुछ टूल्स का यूज़ करते हैं, कुछ मेथड्स का यूज़ करते हैं। ओके, तो आज हम दोस्तों देखने वाले हैं CaseStudyMethod के बारे में। तो CaseStudyMethod है क्या और वहाँ पर किस तरीके से आप डाटा कलेक्ट करते हो उसके बारे में आज हम देखने वाले हैं। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस चैनल पर जो भी वीडियोस डाले जाते हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। चलिए दोस्तों चलते हैं टॉपिक की ओर। बात करते हैं दोस्तों CaseStudyMethod. अब देखिए दोस्तों, CaseStudyMethod है तो उसे केस अध्ययन कहा जाता है, या तो फिर आप ये भी बोल सकते हो कि व्यक्ति अध्ययन। ओके, तो केस स्टडी को हम व्यक्ति अध्ययन भी बोल सकते हैं। मोस्टली हम केस स्टडी ही यूज़ करते हैं या तो फिर केस अध्ययन ही जो शब्द होते हैं उसे हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। ओके, तो आज हम दोस्तों इसमें देखने वाले हैं कि किस तरीके की ये मेथड है और उसमें किस तरीके से डाटा को कलेक्ट किया जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों देखते हैं कि जो CaseStudyMethod होती है ना वो सबसे ज़्यादा दोस्तों सामाजिक जो शोध होती है उसमें ज़्यादा यूज़ होती है। ओके, तो यहाँ पर सामाजिक शोध में केस अध्ययन विधि का उपयोग सबसे पहले किसने किया था, तो फ्रेडरिक ली प्ले नाम के जो व्यक्ति थे उन्होंने 1840 में एक पारिवारिक यानी कि फैमिली बजट के अध्ययन में किया गया था। ओके, तो ये आपको याद रखना है। कहीं भी आपके सब्जेक्ट में भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर हमारे Paper 1 में भी एक क्वेश्चन शायद पूछा जा सकता है। अभी तक तो नहीं पूछा गया, लेकिन शायद फ्यूचर में अगर पूछा भी जाए तो आपके पास उसका आंसर होना चाहिए। ओके, तो देखिए ये जो केस अध्ययन विधि का उपयोग सबसे पहले किसने किया था, तो फ्रेडरिक ली प्ले ने किया था। और कब किया था, 1840 में किया था। और उन्होंने किसके लिए किया था, तो जो फैमिली बजट का जो उन्हें स्टडी करना था उसके लिए उन्होंने ये CaseStudyMethod का यूज़ किया था। ओके, केस अध्ययन विधि एक ऐसी विधि है जिसमें किसी सामाजिक इकाई, ओके यहाँ पर इकाई होगी, इकाई, सामाजिक इकाई के जीवन की घटनाओं का अन्वेषण एवं विश्लेषण किया जाता है। देखिए यहाँ पर आ, क्या कहना चाहते हैं कि सामाजिक इकाई, तो सामाजिक इकाई के रूप में देखिए किसी एक व्यक्ति पर भी आप यहाँ पर अध्ययन कर सकते हो, या फिर कोई एक परिवार ले सकते हो, या फिर कोई एक संस्था ले सकते हो, या फिर आप एक समुदाय ले सकते हो, या फिर आप एक समाज ले सकते हो, एक घटना ले सकते हो, एक धर्म ले सकते हो, एक नीति ले सकते हो, जिसे हम पॉलिसी कहते हैं ना, तो नीति ले सकते हो, संगठन ले सकते हो। ओके, यानी कि कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर आप जिस पर भी रिसर्च करोगे वो कैसा होगा, एक इकाई में होगा। ओके, एक में होगा, यानी कि कहने का मतलब है एक में होगा, यूनिट होगा, एक यूनिट होगा। ओके, यानी कि एक व्यक्ति हो सकता है, एक परिवार हो सकता है, एक समाज हो सकता है, या फिर मान लो कि कोई एक संस्था हो सकती है। ओके, मान लीजिए किसी संस्था पर आपको केस स्टडी करना है, तो कोई एक मान लीजिए कोई एक स्कूल है और उसी स्कूल पर आपको केस स्टडी कर, करना है और उसी स्कूल पर आप उसके बारे में जो गहन गहन जानकारी प्राप्त करते हैं तो वो आपका केस स्टडी हो जाएगा। ओके, केस स्टडी की एक विशेषता ये है कि वहाँ पर क्या होता है कि गहन गहन अभ्यास किया जाता है। कैसा? गहन अभ्यास किया जाता है। गहन का मतलब क्या होता है कि उसमें छोटी से छोटी बातों को भी उसमें सम्मिलित की जाती है और उसके बारे में जानकारी प्राप्त की जाती है। ओके, उसके बारे में हम एक अच्छे से एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे, उसी एग्जाम्पल से आपको समझ में आ जाएगा कि आखिर जो आखिर ये CaseStudyMethod है वो आखिर है क्या। ओके, चलिए आगे देखते हैं। उसकी जो विशेषता है उसके बारे में बताऊँ तो वो क्या होती है, सीमाबद्ध विधि होती है। तो यहाँ पर देखिए आपने, मैंने आपको बताया एक परिवार, एक व्यक्ति, एक संस्था है ना, एक समुदाय, एक संगठन, एक धर्म, तो ये एक जो है वो आपका क्या सीमाबद्ध हो गया। ओके, यानी कि यहाँ पर आप दो संस्थाएँ नहीं ले सकते या फिर चार संस्था नहीं ले सकते। परिवार लिया तो अपनी आपको एक ही परिवार लेना होगा। ओके, फिर आप दो परिवार नहीं लेंगे, भले परिवार में सदस्य बहुत ज़्यादा हो, मान लीजिए ये कोई एक परिवार है उसमें सत्रह से अस्सी सदस्य है, मान लो पूरा परिवार है, तो उस परिवार में सत्रह से अस्सी लोगों पर आप रिसर्च कर सकते हो, लेकिन परिवार क्या होना चाहिए, एक होना चाहिए। ओके, उसके दो परिवार नहीं होने चाहिए। जैसे कि मान लीजिए कि आपने किसी धर्म पर अगर केस स्टडी करना है तो आप वहाँ पर एक ही धर्म लेंगे। जिस तरीके से हम हिंदू हैं तो हिंदू धर्म पर अगर आप केस स्टडी करना चाहते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ हिंदू धर्म ही लेंगे। फिर जाकर आप वहाँ पर मुस्लिम या फिर मान लीजिए सिख धर्म के लोग हैं तो उन्हें आप वहाँ पर इंक्लूड नहीं करेंगे। ओके, अगर आपको सिख धर्म पर, सिख धर्म के लोगों पर अगर आपको केस स्टडी करनी है तो आप उस, उन्हीं पर स्टडी करेंगे, फिर जाकर आप हिंदू धर्म के लोगों पर केस स्टडी नहीं करेंगे। ओके, कहने का मतलब एक ही पर आप किसी एक ही पर आप क्या कर सकते हो, अध्ययन कर सकते हो, और जो भी अध्ययन करते हो वो कैसा गहन होता है। ओके, तो यहाँ पर ये सीमा क्या हो गई, सीमाबद्ध विधि होती है। ओके, उसके बाद है केस अध्ययन में केस कुछ का केस होता है। यहाँ पर कुछ का केस होता है, यानी कि मान लीजिए आपने किसी आ, किसी संस्था पर अगर आपने मान लीजिए कोई रिलायंस कंपनी है और रिलायंस कंपनी पर अगर आपने केस स्टडी की है तो उसका जो कंक्लूज़न निकलता है तो वो आप उस कंक्लूज़न के मान लीजिए दूसरी जो संस्था, दूसरी जो कंपनी है, मान लीजिए यहाँ पर अभी फ़िलहाल दो कंपनियाँ बहुत ही चर्चे में है। कल के ही न्यूज़ में आपने देखा होगा जो मोटेरा स्टेडियम है उसका नाम बदलकर नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया है और उस स्टेडियम में क्या किया गया है, जो बीच में जो दो कंपनियाँ रखी गई है तो उनमें रिलायंस और अदानी दो कंपनियों को वहाँ पर प्रमुखता दी गई है। ओके, तो यहाँ पर मान लीजिए ये दो कंपनियाँ हैं, आपको केस स्टडी करनी है तो आप इन दो कंपनियों पर आप केस स्टडी नहीं कर पाओगे। आपको रिलायंस पर करनी है तो फिर आप सिर्फ और सिर्फ रिलायंस पर ही करेंगे। ओके, फिर जाकर मान लीजिए कि रिलायंस कंपनी पर अगर आपने कोई केस स्टडी की और उसके आधार पर कुछ कंक्लूज़न निकला तो उस कंक्लूज़न को आप ये नहीं बता सकते कि रिलायंस में जो समस्या है उसका अगर ये कंक्लूज़न निकलता है, अगर मान लीजिए कि उसी की तरह यहाँ पर अदानी में भी वो समस्या रहती है, लेकिन इसका कंक्लूज़न आप डायरेक्टली ये नहीं बता पाएंगे कि रिलायंस का जो कंक्लूज़न है वही अदानी का है। ओके, ये केस स्टडी में नहीं होगा, यानी कि कुछ के संदर्भ में यहाँ पर होता है, आप जो भी निष्कर्ष निकालते हैं उन निष्कर्षों को आप सभी पर लागू नहीं कर पाते। ओके, तो ये उसकी एक विशेषता है। उसके बाद देखते हैं इसमें केस की संपूर्णता, एकता तथा अखंडता को बचाकर रखने का स्पष्ट प्रयास किया जाता है। यानी कि अगर आप किसी भी एक आ, आ, किसी भी एक इकाई पर अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो उसकी संपूर्णता यानी कि छोटी से छोटी बातों को भी वहाँ पर आप इंक्लूड करेंगे, वहाँ पर उसे आ, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। ओके, ना कि थोड़ी सी जानकारी। फिर हम आगे एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं इस बात को। आंकड़े के बहुत सारे स्रोतों को तथा बहुत सारे आंकड़े संग्रह विधियों का यहाँ पर क्या होता है, आ, आ, उपयोग किया जाता है और उनका उपयोग करके हम डाटा का एनालिसिस भी करते हैं, यानी कि विश्लेषण भी करते हैं। ओके, चलिए उसके बाद देखते हैं दोस्तों जो केस अध्ययन विधि होती है उसके दो प्रकार होते हैं। अब देखिए दो प्रकार में ये अपसरित केस विश्लेषण है और दूसरा है पृथक नैदानिक केस विश्लेषण। अपसरित में क्या होगा दोस्तों, तो यहाँ पर दो दो ऐसे लोगों को लिया जाएगा, दो ऐसी इकाई को लिया जाएगा वो जिसकी समस्याएँ कैसी हैं, समान रूप से है। मान लीजिए कि एक ही घर का, एक ही घर के दो ट्विंस हैं, मान लीजिए जुड़वा बच्चे होते हैं ना, तो यहाँ पर हमने जुड़वा बच्चे लिए और जुड़वा बच्चे जो दो हैं, जुड़वा बच्चों में दो लोग होंगे ना, एक ये बच्चा और ये दूसरा बच्चा। देखिए जुड़वा है तो उनमें काफ़ी समानताएं होगी, है ना, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, दोनों में समानताएं काफ़ी है, लेकिन यहाँ पर क्या है, ये बच्चा जो है वो सामान्य है, क्या है, सामान्य, और ये बच्चा जो है वो मंद बुद्धि वाला है, मंद बुद्धि का है, क्या है, मंद बुद्धि का, यानी कि दोनों की जो बुद्धि होती है उसका जो आईक्यू लेवल है वो उसमें डिफरेंस है। ओके, बाकी उनके रहने रहने की आदतें, उनके खाने की आदतें, उनकी कपड़े पहनने की आदतें, ये जो कुछ भी है वो सेम है उन दोनों के बीच में, लेकिन यहाँ पर क्या है, दोनों की जो आईक्यू है उनमें डिफरेंस है। अब देखिए कोई भी रिसर्चर है, मान लीजिए आप हैं और आपको इन जुड़वा बच्चों पर अगर आपको केस स्टडी करनी है तो आप क्या करेंगे, इसके बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त करेंगे, गहन जानकारी प्राप्त करेंगे कि बच्चा जो भी बच्चा जो बचपन में किस तरीके का रहता था, यानी कि भूतकाल के बारे में भी यहाँ पर देखेंगे, फिर उसके भविष्य, उसके वर्तमान काल में उसकी सिचुएशन क्या है उसके बारे में भी आप वहाँ पर पता लगाएंगे। ओके, और उसी तरीके से यहाँ पर मंदबुद्धि का जो बालक है उसके लिए भी आप उसके वर्तमान, उसके पास्ट में क्या, उनके साथ क्या क्या घटनाएं घटी हैं, या फिर उसके उसका जो बिहेवियर है वो कैसा रहा है, या फिर अभी वर्तमान में उसका बिहेवियर कैसा है, सारी बातों को आप छोटी से लेकर छोटी बातों को भी आप यहाँ पर क्या करेंगे, उसकी जांच करेंगे और उन चीज़ों को लेकर आप कुछ निष्कर्ष पर पहुँच पाओगे। ओके, तो इन दोनों के बीच में आप तुलनात्मक अभ्यास इस तरीके से कर सकते हैं। कब कर सकते हैं, जब दोनों के बीच में जो समानता है बहुत काफ़ी हद तक, ओके, बहुत काफ़ी हद तक अगर समानता है दोनों की समस्याओं में, तो तब जाकर आप उसमें केस स्टडी में दो लोग ले सकते हैं, वरना आपको एक ही इकाई, एक ही परिवार, एक ही समाज, एक ही समुदाय, एक ही संगठन, ओके, उन पर आपको केस स्टडी करना होता है। जब ऐसी स्थिति बनती है, दो समान बातों या दो समान घटनाएं या फिर दो समान व्यक्ति पर अगर आप दो समान परिवार के बीच अगर आप केस स्टडी करते तो उसे कहते हैं अपसरित केस विश्लेषण। ओके, उसके बाद देते पृथक नैदानिक केस विश्लेषण। अब देखिए पृथक नैदानिक केस विश्लेषण है उसमें क्या होता है, तो उसमें जो भी व्यक्ति है, जो भी परिवार है, जो भी संस्था है, जो भी संगठन है, जो भी समुदाय है, जो भी धर्म है, जिन पर भी आप रिसर्च कर रहे हैं उनके ऊपर आप क्या करेंगे, उनकी जो भी समस्या है उन समस्या का आप निदान करेंगे। क्या करेंगे? निदान करेंगे। और किस तरीके से? तो उसके पास्ट में क्या घटना घटी थी, उसके अभी वर्तमान में क्या है, और फिर उसके बाद उसके पास्ट और वर्तमान को देखकर आप ये भी पता लगा सकते हैं कि उसका भविष्य कैसा होगा। ओके, तो ये हुई आपकी पृथक नैदानिक केस विश्लेषण, जिसमें क्या होता है, निदान करना होता है, निदान के साथ साथ उसका उपचार भी किया जाता है। ओके, तो ये केस अध्ययन विधि के प्रकार हैं। अब थोड़ी सी आगे थोड़ी सी और भी बात आपको बता देती हूँ। मान लीजिए कि मुझे चलिए मान लीजिए एक व्यक्ति है, ओके, ये क्या है, एक पर्सन है, उस पर मुझे क्या करना है, रिसर्च करना है। अब देखिए ये जो पर्सन है उसकी एक आदत बुरी है। वो बुरी आदत क्या है, वो व्यसन करता है। व्यसन का मतलब समझते हो ना, तो वो व्यसन करता है, किसका करता है, तो वो दारू पीता है। ओके, क्या करता है, दारू पीता है। मान लीजिए जिसे आप क्या बोलते हैं, बियर वाइन जो भी बोलते हैं, मुझे नहीं पता है ये सब। ओके, लेकिन मान लीजिए कि उसे दारू की शराब, ओके सॉरी क्या बोला जाता है, शराब, गुजराती में दारू बोलते हैं लेकिन हिंदी में शायद शराब बोला जाता है ना। तो ये जो पर्सन है उसे शराब पीने की आदत है। अब देखिए शराब पीने की, जब वो छोटा था तब उसकी ये आदत नहीं थी, उसने शराब भी कभी लाइफ में नहीं देखी थी, लेकिन शराब पीना उसकी अभी के समय में बहुत ही मजबूरी बन गई। इतनी मजबूरी, इतनी हद तक उसकी मजबूरी बन गई है कि जब तक उसे दिन में एक बार शराब नहीं मिलती है तो उसका जो पूरा बॉडी होता है वो काम नहीं करता है, और बॉडी के साथ साथ उसका माइंड भी काम नहीं करता है। ओके, तो वो क्या होता है, उसे कुछ भी अच्छा नहीं लगता, किसी के भी साथ वो अच्छे से बातचीत नहीं कर पाता है। तो ये सारी कंडीशन यहाँ पर बनती है। अब देखिए मुझे इस पर, इस पर्सन पर मुझे क्या करना है, रिसर्च करना है, मुझे जानना है कि ये व्यक्ति इतनी शराब क्यों पीता है और उसके ये शराब की लत के पीछे रीज़न क्या है, और वो जिस तरीके से कभी कभी खुश होता है तो कभी उदास हो जाता है, जो मूड स्विमिंग होता रहता है ना उसका, तो उसके भी उसकी भी वजह क्या है, उसके बारे में मुझे जानना है। तो मैं इस पर्सन पर केस स्टडी करूँगी। अब देखिए केस स्टडी किस तरीके से करूँगी, तो सबसे पहले मैं उसके बचपन से लेकर स्टार्ट करूँगी, यानी कि उसके जन्म से लेकर मैं स्टार्ट करूँगी, फिर उसकी बाल्यावस्था से लेकर उसकी जो भी किशोरावस्था है, शिशु अवस्था है, किशोरावस्था है, फिर उसकी युवावस्था है, ये सारी की बात, यानी कि उसके जन्म से लेकर उसके अभी तक की जो प्रेजेंट में जो भी इसकी कंडीशन है, उन सारी बातों को स्टेप बाय स्टेप सब सबके पास से जानकारी प्राप्त करूँगी। उसके पास भी पूछूँगी, उसे भी पूछूँगी कि ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से आपको शराब पीनी पड़ी और शराब पीने के पी, पीने से आपको क्या फील होता है, ये सारी बातें मैं उसका गहन अभ्यास करूँगी यहाँ पर। ओके, तो फिर क्या होगा, उसकी सारी बातें मान लीजिए मैंने जान ली और मुझे ये पता चला कि ये जो पर्सन था तो उसने आ, उसने 12 साल की एज में अपने पिता को खो दिया। एग्जाम्पल के तौर पर ये बता रही हूँ कि तो 12 साल की उम्र में उसने अपने पिता को आ, उस घुमा दिया। ओके, तो उसके पिता क्या हो गए, स्वर्गवास हो गए और उस टाइम उसको बहुत ही दुख हुआ। ओके, तो अब देखिए वहाँ पर उसे बहुत दुख होता है और फिर क्या होता है कि उसे चैन नहीं पड़ता है, घर में वो अकेला होता है, यानी कि एक छोटी सी बहन होती है, भाई वगैरह कोई होता नहीं है, वो अकेला उसको होता है। और फिर थोड़े टाइम के बाद क्या होता है, वो अट्ठारह साल का होता है। अब देखिए बारह साल की उम्र में उसने अपने पिता को खो दिया तो उसका जो गम था उसे बहुत ही दर्द करता था अंदर से। ओके, फिर भी वो लड़ता रहा अपनी लाइफ के साथ। लेकिन क्या होता है कि 18 साल की उम्र में वो अपनी माँ को भी खो देता है, यानी कि अपनी शादी होने से पहले ही अपनी माँ को खो देता है। अब ऐसी कंडीशन में वो इतना परेशान हो जाता है, एक तरफ उसकी पढ़ाई पढ़ाई चल रही होती है, फिर ना ही उसके पास कोई जॉब वगैरह होती है, ना ही उसके पास मान लीजिए कोई खेत वगैरह कुछ भी नहीं होता है, तो उसकी जो इनकम करने की जो सिचुएशन होती है वो बिल्कुल भी नील होती है। और ऐसी कंडीशन में उसने अपनी अपनी माँ जो थी वो सारे घर के काम करती थी और वहाँ से पैसे लाती थी और उसे पढ़ाई पढ़ाती थी। अब देखिए अट्ठारह साल का जो बच्चा है उसे उसने अपनी लाइफ में दो बार क्या किया, ऐसी कंडीशन का सामना किया। अब वो क्या करता है, उसे कुछ भी समझ नहीं आता है, अपने दोस्तों के साथ बैठता है, रोता रहता है। तो फिर अपने दोस्तों में से कोई दोस्त ऐसे होंगे जो बहुत ही बिगड़ी बाप की औलाद बोलते हैं ना, तो बिगड़ी बाप की औलाद होंगे तो वो भी शराब वगैरह लेकर आएंगे और कहेंगे यार ये पी ले, तेरा टेंशन ख़त्म हो जाएगा और तू फ्री हो जाएगा। ओके, वो बोलता है नहीं नहीं मुझे ये शराब वगैरह कुछ भी नहीं पीना है, मुझे तो बस ऐसे ही अपनी लाइफ को जीना है और उसका सामना करना है। दोस्त बोलेंगे नहीं नहीं यार इसे पी ले यार, मैं सच बताता हूँ, आराम से नींद आ जाएगी। अब देखिए एक बार शराब पी ली उसने, फिर जाकर उसे अच्छा सा लगा, मन उसका हल्का हो गया, उसे लगा कि हाँ अभी मेरे साथ कुछ भी नहीं हुआ है, बहुत बढ़िया फील होने लगा। फिर थोड़े दिन होते हैं, फिर जाकर जाता है अपने वो से वैसे बिगड़ी बाप के औलाद वाले बच्चों के साथ, फिर जाकर वहाँ शराब पीता है। धीरे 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 तो क्या होता है कि उसे शराब की आदत पड़ जाती है और फिर जाकर इतनी हद तक उसकी ये आदत बन जाती है कि अगर दिन में वो दो तीन बॉटल नहीं पीता है तो उसकी बॉडी भी कुछ भी काम नहीं करती और उसका ना ही उसका माइंड कुछ काम करता है। मान लीजिए कोई एक दिन उसे शराब नहीं मिलती तो वो वो ना किसी के साथ अच्छे से बात कर पाता है, ना अपने खुद के साथ भी अच्छे से बिहेव कर पाता है। ओके, तो एक ये कंडीशन होती है और उस टाइम पर अगर मैंने रिसर्च किया, मुझे ये सारी बातें जानने को मिली, तो फिर क्या होता है कि उसके अब फ्यूचर में मुझे उसे क्या कहना चाहिए, फ्यूचर में ऐसा क्या करना चाहिए जिसके कारण वो इस शराब की जो लत लगी हुई है उससे वो बाहर आ जाए। ओके, तो उसके लिए भी मुझे उसके उपचार भी उसे बताने होंगे, उसके जो परिवार में जो भी उसके साथ होंगे उनको भी ये बातें बतानी होंगी। ओके, तो इस तरीके की ये पूरा जो केस स्टडी था वो इस तरीका का होता है। शॉर्ट में बोलूँ तो इसका गहन अभ्यास किया जाता है, उसमें निदान किया जाता है, उसका उपचार करने की कोशिश की जाती है। ओके, ये सारी बातें आपकी आती हैं, किसमें आती है, केस अध्ययन में आती है। ओके, तो यहाँ तक आपका क्लियर हुआ होगा। अब देखिए इसके बहुत सारे फ़ायदे भी हैं कि व्यक्ति या परिवार या संस्था किसी इकाई, उनके बारे में हमें डिटेल्स में यहाँ पर जानकारी प्राप्त होती है, यानी कि जो भी डाटा मिलते हैं वो बहुत ही डीप में हमें मिलते हैं, है ना। लेकिन इसके गैर फ़ायदे क्या हैं, तो ये जो ये जो अध्ययन होता है ना, मेथड होती है, उससे जो भी हम रिसर्च करते हैं तो वो बहुत लॉन्ग टाइम का होता है। क्या होता है, लॉन्ग टाइम का होता है, यानी कि आप दो तीन चार पाँच महीने में इसके बारे में कुछ भी जानकारी नहीं ले पाते। ओके, उसके लिए आपको उसका विश्वास जीतना होता है, उसके पास रहना होता है और फिर जाकर उससे सारी डिटेल्स निकलवानी होती। कभी-कभी क्या होता है कि जो पर्सन है वो अपनी लाइफ के बारे में, अपनी जो भी इतनी जो पर्सनल लाइफ है उसके बारे में अपनी बातें किसी के साथ शेयर नहीं करता होता है, तो ऐसे टाइम में वो रिसर्चर के साथ भी वो अपनी पर्सनल बातों को शेयर नहीं करेगा। तो जिसके कारण क्या होता है कि वो अपनी पर्सनल लाइफ में जो भी घटनाएँ घटी हैं तो उन घटनाओं में कुछ घटनाएँ बताता है लेकिन कुछ घटनाएँ नहीं बताता है। तो उस टाइम क्या होता है कि रिसर्चर को जो भी बताया गया है उसी के आधार पर वो तो निष्कर्ष निकालने वाला है ना, तो उसका जो निष्कर्ष होगा वो कैसा होगा, विश्वसनीय और वैध नहीं होगा। ओके, तो उसमें भी यहाँ पर दिक्कतें आती रहती, फिर समय ज़्यादा लग जाता है, फिर यहाँ पर धन धन भी ज़्यादा खर्च होता है, जितना टाइम ज़्यादा लगेगा उतना ही वहाँ पर क्या होगी, धन भी ज़्यादा खर्च होगा। ओके, तो ये सारी बातें थी केस मेथड की। ओके, तो CaseStudyMethod में आपको पता चल गया है कि क्या होता है, किसी भी इकाई, किसी भी आ, समाज, एक समाज, एक परिवार, एक समुदाय, एक संगठन पर जब गहन रूप से आलोचनात्मक तथ्यात्मक बातों का जहाँ पर गहन अभ्यास किया जाता है उसे ही हम कहते हैं केस स्टडी। ओके, तो यहाँ पर केस स्टडी का आपको अच्छे से, सॉरी, केस स्टडी का अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा आई होप। अगर यहाँ पर कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट भेज दीजिएगा, या फिर आप हमारा जो ग्रुप चल रहा है डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी गई है तो उसमें जाकर आप ज्वाइन हो जाइएगा और वहाँ जाकर भी आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते हो। ओके, चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much.